हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि देवउठनी एकादशी के दिन बहुत ही सरल तरीके से हम तुलसी जी का पूजन कैसे करते हैं। देखिए, देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह होता है, तो अगर आप तुलसी विवाह नहीं भी कर पाते हैं तो तुलसी जी का पूजन हमें जरूर करना चाहिए। जहां पर भी घर में आपकी तुलसी जी विराजमान है वहां पर आप ये पूजन कर सकते हैं। और अगर आपके पास शालिग्राम भगवान जी भी हैं तो तुलसी जी के साथ आप शालिग्राम भगवान का भी पूजन इस दिन जरूर करें। शालिग्राम भगवान नहीं है तो आप लड्डू गोपाल जी का या विष्णु भगवान का पूजन कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमारी तुलसी जी है, मैंने छोटी सी रंगोली बना ली है। अब हम तुलसी जी का पूजन करेंगे। देखिए, हमने स्वास्तिक बना लिया है तुलसी जी के नीचे ही। यहाँ पर स्वास्तिक पर थोड़े से तिल रख के और हम घी का दिया जला देंगे। शुद्ध देसी घी का हमें दिया जलाना है। और उसके बाद हम देखिए शालिग्राम भगवान को चंदन का तिलक लगाएंगे। तो यहाँ पर सभी को हम चंदन से तिलक लगा देंगे। और देखिए, आप चाहें तो आप शालिग्राम भगवान को तुलसी जी के गमले में ही विराजमान कर सकते हैं, लेकिन अभी गमला छोटा है, गमले में आपको अच्छे से दिखाई नहीं देता, इसलिए मैंने शालिग्राम भगवान को साइड में अलग से आसन देकर विराजमान किया है। और अगर शालिग्राम भगवान नहीं है आपके पास तो आप सिर्फ तुलसा जी का पूजन भी कर सकते हैं। अब देखिए, सभी को हमने चंदन से, रोली से तिलक कर दिया है। उसके बाद हम सभी को वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर देंगे। तो यहाँ पर हमने शालिग्राम भगवान को कलावा समर्पित कर दिया है, तुलसी जी को हम कलावा समर्पित कर देंगे। और साथ में ही तुलसी जी को इस दिन आप चुनरी जरूर उड़ाएं। तो देखिए, ये लाल रंग की छोटी सी चुनरी है जो नवरात्रि में आती है ना, वही वाली चुनरी है ये, ये मैं तुलसी जी को उड़ा दूंगी। अब हम फूल समर्पित करेंगे, तो जो भी फूल आपको मिल जाए उन फूलों से आप तुलसी जी का पूजन करें। यहाँ पर हम फूल समर्पित करेंगे। फूल माला अगर आपको मिल जाती है तो देवउठनी एकादशी के दिन आप तुलसी जी को माला भी पहना दें। तो यहाँ पर मैंने तुलसी जी को माला पहना दी है और शालिग्राम भगवान को भी मैं माला पहना दूंगी। अगर माला नहीं है तो आप फूलों से भी पूजन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, हम तिल समर्पित करेंगे। तो एकादशी की पूजा में सफेद तिल समर्पित किए जाते हैं, चावल का उपयोग हमें पूजा में बिल्कुल नहीं करना है। तिल समर्पित करने के बाद अब हम तुलसी जी को श्रृंगार का सामान समर्पित करेंगे। देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी जी का विवाह कराया जाता है, तो इस दिन तुलसी जी को आप जितना हो सके उतना श्रृंगार का सामान जरूर समर्पित करें। हो सके तो तुलसी जी को आप चूड़ियां पहना दें, बिंदी लगा दें, मेहंदी लगा दें, जो जो ये मुख्य श्रृंगार होते हैं वो आप तुलसी जी का जरूर करें, या फिर आप तुलसी जी को थोड़ा सा ऐसे स्पर्श करा के सामान उनके पास ही रख सकते हैं। इसके साथ ही देवउठनी एकादशी के दिन आप तुलसी जी को साड़ी चढ़ा सकते हैं, चुनरी चढ़ा सकते हैं, शालिग्राम भगवान के कपड़े आप चढ़ा सकते हैं, यानी जितना हो सके उतना आप दान कर सकते हैं। इस दिन बहुत ही शुभ रहता है। तुलसी जी के लिए हो सके तो आप साड़ी या चुनरी जरूर जरूर दान करें। और अगर आप बर्तन दान करना चाहते हैं तो इस दिन आप तुलसी जी के लिए पांच बर्तन भी जरूर दान कर सकते हैं। देखिए, दान की कोई सीमा नहीं होती है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। दान उतना ही करें जितना आप कर सकते हैं, किसी की देखा देखी दान नहीं करना चाहिए। तो ये चीजें ऑप्शनल है, आप चाहें तो आप चढ़ा सकते हैं, नहीं तो सिर्फ एक चुनरी चढ़ाएंगे, तुलसी माता उतने में भी प्रसन्न हो जाएंगी। उसके साथ ही देखिए, भोग के लिए हमने यहाँ पर पंचमेवे लिए हैं, तो पंचमेवे का भोग हम समर्पित करेंगे।
इसके साथ ही आप ऋतु फलों का भोग समर्पित कर सकते हैं। तो जो भी ऋतु फल आपको मिल जाए आप वो ऋतु फल चढ़ा दें। साथ ही हमने यहाँ पर मिश्री का भोग लगाया है, आप मिश्री का भोग लगा सकते हैं, पताशे का भोग लगा सकते हैं और हो सके तो देवउठनी एकादशी के दिन आंवले का भोग आप जरूर समर्पित करें। इसके बाद हम धूप दिखाएंगे, दीप दिखाएंगे और इस तरह से हम तुलसी जी का पूजन करेंगे। धूप दीप दिखाने के बाद अब हम तुलसी जी की परिक्रमा करेंगे। तो देखिए, देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी जी की 108 परिक्रमा करने का बहुत अधिक महत्व होता है। तो अगर आप 108 परिक्रमा कर सकते हैं तो 108 परिक्रमा करें। अगर 108 परिक्रमा नहीं कर पाते हैं तो आप सिर्फ 8 परिक्रमा करके भी तुलसी जी का पूजन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम परिक्रमा कर लेंगे और अंत में हम करेंगे आरती। तो यहाँ पर हम भगवान विष्णु की आरती करेंगे, तुलसी जी की आरती करेंगे और आरती करके हमारी पूजा पूर्ण हो जाएगी। इस तरह से हम देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी जी का पूजन करते हैं। पूजन के बाद जो भी आपने तुलसी जी को बर्तन चढ़ाए हैं, श्रृंगार का सामान चढ़ाया है या जो भी कपड़े आपने चढ़ाए हैं वो आप या तो मंदिर में दान दे सकते हैं या आप किसी भी लड़की की शादी में कन्यादान में ये सामान दान कर सकते हैं। तो ये सभी सामान हमें दान कर देना है। भोग प्रसाद जो आपने चढ़ाया है वो घर के सभी सदस्यों में आप बांट देंगे। दक्षिणा जो चढ़ाई है वो भी आप दान कर दीजिएगा। तो इस तरह से बहुत ही सरल विधि से हम देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी जी का पूजन करते हैं। देखिए, तुलसी विवाह करना सभी के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन तुलसी जी का पूजन तो हम सब बहुत आसानी से कर ही सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय तुलसी मैया, राधे राधे।